बिस्मिल्ला रह्मनिरहीम असलाम लेकूम कैसे हैं आप सब तो वीवर्स आज मैं आपके लिए बुखत ही जबरदस रेसिपी लेकर रही हूं चिकन चाउमिन की तो आप इसको मेरे तरीके से जरूर बना कर देखिएगा जो लोग फर्स टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं त जोलीन कटिंग अज़ेको इस तरह से स्टृप्स में काट दिया है जूलीन कटिंग इस तरह से लबावल में निकाल लोगे सारे चिकन को चाहें तो क्यूब्स की तरह से भी इसको कट कर सकते हैं लेकिन जूलियन में कटा हुआ ज्यादा अच्छा लगेगा अब मैं इसमें क्वाटर टी स्पून काली मिर्च पी सीवी डाल रही हूं यह पीक घंञेगा अब नमक भी जानन नमक और वन टेबल स्पून थोया सोस अ गया और वन टेबल स्पून इसमें आईल जाएगा बस इतने ही इंग्रेट चाहर मैं फ़ी इसको तो यह मिक्स हो गया है, हम मैं इसको 15-20 मिनिट के लिए रेस्ट का टाइम दोंगी, और तब तक हम सॉस की प्रेपरेशन कर लेते हैं, तो सॉस तैयार करेंगे, इसके लिए मैंने 3x4 कप कैचप ली है, तो सम पहले ही तैयार कर लेंगे, ताकि हमारा कुकिंग प्रोसेस में ट कर लेंस की पुंद justamente कि तो और या टेबलस पून सोय सॉस, वन टेबल स्पूंझ चिली सॉस, और whan टी स्पूंझ चाहेंगे एंपर ब्राउन शुगर यहां पर की लिए है, याणि कि श्खकर, 1 टेबलस्पूंझ कर्मसाला पिसा हूआ, हाफ टीस्पून, हाफ टीस्पून लाल मिर्च पीसिवे जाएगी और हाफ टीस्पून नमक और अब यह सारी चीजों को डालके मैं अच्छी से मिक्स कर लोगी अच्छी दरफ इसारे मसाले इसमें मिक्स हो जाएं यह देखे इस तरह से यहां पर मिक्स हो गए अब हम नूडल को बॉयल कर लेंगे तो इसके लि स्पून ऑईल डाल दूँगी और वन टीस्पून नमक डाल दिया है अब इसको कवर करके मैं बॉयल आने दूँगी और यहां पर मेरे पास नूडल का फॉल पैकेट है लेकिन मैं फॉल नहीं यूज़ करूंगी जो कि बहुत ज्यादा हो जाएंगी इसलिए मैं हाफ इसको यूज़ करूंगी तो हाफ में सेफ कर लूँगी यहां पर मैंने हाफ पैकेट डाल दिया है कुछ लोग नूडल्स को तोर कर डालते हैं जो के बिल्कुल अच्छे नहीं लिपते और यह इस तरह से बाहर है यह इस तरह से जैसे ही सोफ्ट होंगे यह पानी के अंदर चले और इस तरह से नहीं को अब मिक्स कर दूंगी ताके सारे अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं और बॉयल भी सही फॉर्म में हो जाएं इसको मैं साथ से आट मिनट तक बॉयल करूंगी और बीच में एक दो बार इसको हिला भी दूंगी ताके सारे मिक्स हो जाएं और यहां पर चेक कर लोगे तो 9 नामने ँवे तो च्च कर लें गूरleşए कह Ivan 320 एच दया है तो मैं इसको stun कर लोगे इस तरह से houden झाले या कैट ने कि मैं इसको जादा देर उच्चांद मालो जर्ला वर्ने यह बहुत ज्याद म्हाँ जाते हैं तो मैंने इसको स्टेंड कर लिया है मैं इसके उपर से तंडा पानी डालूँगी ताकि इसका कुकिंग का प्रोसेस हतम हो जाए वरना ये जितनी देर गर्म रहते हैं अपनी देर कूक होते रहते हैं और वन टेबल स्पून मैंने ऑईल डाल दिया है ताकि यहां पे इसमें स्टिक ना हूँ और आयल डालके अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दूँगी यहां पे मारे नूडल्स रडी हैं अब हम अगले स्टेप की तरफ चलते हैं और यहां मैंने एक वोक ले लिया है और इसमें 5-6 टेबल स्पॉन आयल के डाल दूँगी 1 चिकन को अच्छी तरह से इस तरह से सेपरेट कर देंगे सारे पिस्स को और इसको फ्राइ कर लेंगे इसमें यह देखे इसका कलर चेंज होता जा रहा है में पानी डालने की जरूरत नहीं है यह जितनी लंबी और बरेक स्ट्रिप हमने काटी हुई है यह ऐसे ही गल अच्छी तरह से सोफ्ट हो चुका है अब मैं इसको निकाल लूँगी एक प्लेट में इस तरह से मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया है और अब इसी बचे हुए आयल को मैं यूज करूंगी और इसमें वन टीस्पून मैंने फाइन चॉप की आवा लेसन डाल दिया है औ अब साथ ही मैं अपनी वेजिस टाल दूंगी तो सबसे पहले उसमें गाजर डालूंगी ये गाजर को भी मैंने फाइन जूलियन कट किया हूँ है ये देखे इस तरह से लंबा लंबा आपने इसको कटिंग करना है मूडल्स में इसी तरह की सबजियां लंबी-लंबी कटी हुई अच्छी लगती है बहुत ही आसान रेसिपी है विगनर्स भी इसको एजिली बना सकते हैं स्टेप्स को फॉलो करते हुए पुकिंग में कुछ भी बनाना मुश्किल नहीं होता और अब यहां पे मेरी गाजरें सोफ्ट हो गई है और साथ ही मैं जूलियन कट की हुई शिम्ला मिर्च डाल दूंगी और शिम्ला मिर्च डाल के भी इसको फ्राय कर लेंगे एक दो मिन किया है जैसे कि आप देख सकते हैं और अब डाल के इनको अच्छी तरह से मिक्स करती जाओंगी और यह सारी वेजिस हमारी सोफ्ट हो चुकी है यहां पे देखें अब मैं इसमें चिकन डाल दूंगी जो चिकन हमने पहले फ्राय करके निकाला था यह वही चिकन है और चिकन डाल के भी अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे इस तरह से आप चमच को चलाते रहें वर्ना सब्जिया जल ना चाहें कुछ अच्छी से मिक्स हो गया है अब मैं इसमें सोस डाल दूंगी यह सोस हमने जो पहले तयार कर ली थी यह वो सोस है और इसके साथ हमें कोई भी मसाला वगरा डालने की जरूरत नहीं क्योंकि हमने कि मैं इसके सोस में हर चीज जाली हुए है नमक, मिर्च मसाले हर चीज जाली हो यह i hope कि इसलिया मैं इस पॉइंट पे आसानी हो गई हैं सोस डाल के मैं इसको पका लिया पांच मिनट के लिए Hurricaneैश पांच मिनट के लिए तो आपंच दाल डाल के भी मैं इसकोर अचिनfive दो स्पेचुलास की मदद से मिक्स कर लूँगी अच्छी से ताकि सारी वेजिस भी और चिकन भी अच्छी तरह से नूडल्स में मिक्स हो जाए तो यह यहाँ पर मिक्सिंग हो गई है और यहाँ ही स्ट्रेपे में स्प्रिंग अनियन इसमें कट की और डाल दूँगी अपके पास ना हो तो आप स्किप भी कर सकते है और अच्छा से मिक्स करके तो यह देखे हैं यहाँ पर मैंने इसको डिश आउट कर लिया है कितना मज़े हो का हमारा चिकन चामिन रेडी हो गया है जैसे कि आप देख सकते हैं इसका कलर देख लें कितना अच्छा कलर आया है और इतना स्पाइसी और फ्लेवर फुल मुझे अमीद है कि आपको और आपके घर वालों को बहुत ही पसंद आएगा अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कॉमेंट में मुझे जरूर बताईएगा कि आपके चिकन चाओ मिन कैसी बनी तो मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज